फ्रेंड्स, अगर आपके भी सिलाई मशीन में प्रॉब्लम है तो आज इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को पांच ऐसे टिप्स देने वाला हूं जिससे आपकी सिलाई मशीन की पूरी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगी। इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना और पसंद आए तो यार लाइक करके ही जाइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे मशीन में जो धागा खराब आता है वो किस तरह से आता है और इसका सॉल्यूशन क्या है। तो अभी जब हम इस मशीन को चला रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो धागा है ऊपर का भी खराब आ रहा है और नीचे का भी खराब आ रहा है। ये देखो, नीचे भी खराब आ रहा है, ऊपर भी खराब आ रहा है। लेकिन इसका जो सुधारने का टेक्निक है ये अलग होगा। कहने का मतलब नीचे का अलग और ऊपर का अलग। इसको सुधारना कैसे है वो मैं आप लोग को बताता हूँ। तो जब भी आप ये चीज़ ध्यान रखना कि आपका मशीन अगर ऊपर का धागा खराब दे रही है, ये वाला ऊपर है, ये नीचे है, है ना, ऊपर कौन सा हुआ, ये वाला, अगर ये धागा आपको खराब दे रही है तो आप समझ जाना कि जो भी प्रॉब्लम है वो नीचे बॉबिन केस या उसकी डिब्बे में है, ठीक है। और जब भी आपकी मशीन नीचे प्रॉब्लम कर रही है, नीचे का धागा खराब आ रहा है, तो आप समझ जाना कि जो भी प्रॉब्लम है वो ऊपर यहाँ पर है। ये जो चीज़ बता रहा हूँ मैं, ये सिर्फ और सिर्फ छोटी सिलाई मशीनों के लिए लागू होगा, साथ ही साथ अम्ब्रेला के लिए भी, ठीक है। बाकी मशीनों के बारे में आज मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। ये जो चीज़ है कैसे ठीक होगी, यहाँ पर एक साथ दोनों में प्रॉब्लम आ रहा है, आपके साथ भी ऐसा हो सकता है कि एक साथ दोनों में प्रॉब्लम है, तो ठीक कैसे करना है। सबसे पहले हम किसका सॉल्यूशन देखेंगे, नीचे का निकालते हैं, ठीक है। नीचे का मतलब बॉबिन केस निकालते हैं, जिससे ऊपर का हमारा धागा ठीक हो जाएगा। अब देखो, ये जो बॉबिन है इसको हम क्या बोलते हैं, बॉबिन, और ये जो डिब्बी है इसको बोलते हैं बॉबिन केस, ठीक है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या होती है समझना। ये जो बॉबिन केस है ये यहाँ पर एक छोटा सा नट होता है, ठीक है। ये नट आपको क्या करना है, टाइट करना है। अब कभी-कभी होता क्या है, जब हम इस नट को टाइट करते हैं उसके बाद भी हमारा सॉल्यूशन नहीं निकलता। तो इसमें एक चीज़ ध्यान रखना कि हो सकता है कि कभी-कभी इसमें कचड़ा फंसा हो, ऐसा भी हो सकता है। तो कचड़ा कहाँ फंसता है, इसमें एक ब्लेड लगी होती है, ये देखिए, इस ब्लेड में कचड़ा होता है, तो इस कचड़े को आप निकाल सकते हैं सुई वगैरह से, ठीक है। पूरा खोलने की जरूरत नहीं है, सुई वगैरह से निकल जाते हैं कचड़े। अब मान लो कि उसके बाद भी ठीक नहीं हो रहा है, तो इसका एक ही ऑप्शन है, सीधा सीधा बॉबिन केस आप रिप्लेस कर दीजिए। बॉबिन केस को आप चेंज कर दो, ये आपका जो ऊपर में धागा खराब आ रहा है ठीक हो जाएगा। कभी-कभी होते क्या हैं, दाने इतने बड़े-बड़े नहीं आते, एकदम हल्का हल्का दाना आता है। मतलब आप जब हाथ से उसको छू के ऐसे देखते हो ना, तो आपको महसूस होता है कि ये दाने दाने हैं, है ना। अभी ये तो बहुत ज़्यादा दिख रहा है, कभी-कभी कम होता है, तो उसका सॉल्यूशन भी यही है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, सीधा आप बॉबिन केस को रिप्लेस कर दो, ये जो प्रॉब्लम आ रही है ठीक हो जाएगी। और जो मैंने तरीका बताया उसको भी आप करके देखना, वो नट टाइट करके देखना, रिप्लेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कचड़ा वगैरह होगा तो उसको निकालना, फिर ठीक हो जाएगा। इसको चेंज कर देते हैं, हमारे पास एक और बॉबिन केस है, इसको लगा देते हैं और इससे हमारा जो ऊपर का धागा खराब आ रहा था वो ठीक हो जाएगा, ठीक है। एक एक चीज़ें हम चेक कर करके देखेंगे ताकि आपको क्लियर समझ में आए। पहले हम जो नीचे का सॉल्यूशन निकाल रहे हैं, नीचे हमने बॉबिन केस वगैरह चेंज किया, तो ये चेंज करने के बाद एक बार सिलाई चला के देखेंगे, इससे हमारा ऊपर का धागा ठीक हो जाना चाहिए। अगर नहीं हो रहा है देन कुछ और प्रॉब्लम है। और ये जो प्रॉब्लम है ऊपर धागा खराब आने की, ये हंड्रेड परसेंट बॉबिन केस की वजह से ही होता है।
तो आप इसको चेंज करें, ठीक हो जाएगा। फिर से यहाँ पर सिलाई चला के देखते हैं। इस वीडियो में लास्ट में मैं ऐसा टिप आप लोग को देने वाला हूँ धागा टूटने का, उससे आप लोग खुश हो जाएंगे। ये देखो, बस इतना ही चलाते हैं। अभी आपने देखा यहाँ पर जो ऊपर की सिलाई है, ये देखो एकदम ठीक हो गई है ना, ऊपर में जो भी प्रॉब्लम आया था वो ठीक हो गया। तो ये मतलब बॉबिन केस से होता है। जो नीचे का धागा खराब आ रहा है इसका क्या सॉल्यूशन है, तो इसका सॉल्यूशन मैंने बताया ये है। इसको आपको करना क्या है, पहले तो पूरा खोल लेना, ठीक है। यहाँ पर एक छोटा सा नट होता है, इसको इस तरह से आप रिमूव कर देंगे, यहाँ से निकल जाएगा पूरा। इसमें भी कचड़े वगैरह फंसे होते हैं, या इसको अच्छे से सेट करना ज़रूरी होता है। कभी-कभी कचड़ा नहीं फंसा होता है, ये ढीला हो जाता है। ये देखो यहाँ पे डस्ट निकल रहा है, है ना। कभी-कभी धागे के टुकड़े निकलते हैं क्योंकि वो धागा का टुकड़ा वहाँ पे जाके फंस जाता है। तो आप इसको खोल लें। सबसे पहले तो आप इसको अच्छे से पोंछ दें। देखो ये जो मशीन है इसको हमने काफ़ी टाइम से यूज़ नहीं किया है, इसलिए इसमें डस्ट वगैरह बहुत है। अगर आप अच्छे से मेंटेन करते हैं, साफ़ सफाई करते हैं, तो इतने कचड़े वगैरह आपको कभी देखने को मिलते नहीं है मशीन पे, ठीक है। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आप लोग को और बता दूं कि इस मशीन में जितनी भी प्रॉब्लम्स मैं बता रहा हूँ ये सब हमने ऑलरेडी सेट किया हुआ है। इन प्रॉब्लम्स को इस मशीन में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, केवल आपको समझाने के लिए कि किन किन प्रॉब्लम्स की वजह से कैसे कैसे दिक्कतें आती हैं और इनको ठीक कैसे करना है, बस उसके लिए मैं आप लोग को बता रहा हूँ। तो ये वापस से हमने फिट कर दिया साफ़ सफाई करने के बाद, और इसको सेट करना है। कहने का मतलब ना तो इसको ज़्यादा टाइट रखना है ना ज़्यादा ढीला रखना है, नॉर्मल रखना है, ठीक है। अब कैसे पहचानेंगे आप कि ये नॉर्मल है या नहीं, उसके लिए मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ। जब आप यहाँ पर धागा फंसाएंगे ना ये इस तरह से, तो जब आप धागा को खींचेंगे तो ना धागा एकदम लूज आना चाहिए ना एकदम जोर लगाने के लिए ज़रूरत पड़े, ठीक है। नॉर्मल रहना चाहिए बस। वापस से फिट कर देते हैं और यहाँ पे जो प्रॉब्लम आ रही थी उसको अब चेक करके देखते हैं। तो अभी चला के देखते हैं, ये देखो बस इतना ही चलाते हैं। और अब आप इसमें चेक क्या करने वाले थे, नीचे का धागा कैसा आ रहा है। तो ऊपर का तो क्लियर है एकदम, देखो साफ सुथरा आ रहा है ऊपर का धागा। नीचे का देखते हैं, ये देखिए नीचे का भी क्लियर हो गया है ना, पहले की सिलाई और अब की सिलाई देखिए। तो ये प्रॉब्लम इससे आती है। अब चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। लोग को एक प्रॉब्लम बता रहा हूँ। ये प्रॉब्लम क्या है कि आपका मशीन धागा छोड़ छोड़ के चल रहा है, है ना। इसको हम लोग बोलते हैं टप्पा मार रहा है, या फिर बीच बीच का जो धागा है वो पकड़ नहीं रहा। तो इसका क्या सॉल्यूशन है? ये हमेशा सुई की प्रॉब्लम की वजह से होता है। सबसे पहले मैं आप लोग को दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पर, ये देखो इतना बड़ा गैप छोड़ दिया, ऐसे ही ये छोड़ छोड़ के ही चलता है, ठीक है। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम्स होती हैं उसका क्या सॉल्यूशन है, इसको समझते हैं। ये जो प्रॉब्लम आती है ना फ्रेंड्स, ये आती है हमेशा सुई की वजह से। सुई की वजह से मतलब ये जो सुई है, ध्यान से देखना, मैं आप लोग को बता रहा हूँ, ये आपका ठीक से फिट नहीं हुआ रहता। कहने का मतलब ये नीचे उतर जा रहता है, तो आपको इसको पूरा ऊपर तक लेके जाना है, ठीक है। ऐसे जितना हो सके आप इसको ऊपर तक लेके जाएं, आपको इसको नीचे उतार के नहीं रखना है। हम चला के देखते हैं, ये देखो ये मशीन अभी बहुत ज़्यादा जाम है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। इसको भी हम कैसे ठीक करेंगे वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा। लेकिन ये जो टप्पा मारने वाली प्रॉब्लम आ रही थी ये एकदम क्लियर हो चुकी है, ये देखिए, ठीक है। तो ये मेन क्या क्यों होता है, सुई की वजह से होता है, ठीक है। सुई अगर आपका नीचे आ जाए तो, तो इसको आपको पूरा ऊपर तक रखना है। बहुत से लोग पूछते हैं कि सोलह नंबर की सुई यूज़ करें अट्ठारह नंबर की, तो दोनों यूज़ कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेंथ दोनों की एक ही होती है, उसमें मोटाई का बस हल्का सा फ़र्क होता है, जो कि आप नॉर्मली उसको देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आता है, ठीक है। अब एक जो प्रॉब्लम आती है वो बहुत कॉमन, और इसी के लिए आप शायद इस वीडियो को देख रहे हैं, वो क्या है कि बार बार आपका धागा टूटता है, है ना। इस तरह ये देखिए धागा टूट गया, और ये कंटिन्यूसली ऐसा होता है, थोड़ा देर आपका मशीन चलेगा फिर धागा टूट जाता है, और ऊपर का ही धागा कटता है बार बार, है ना। तो ये धागा कटने की प्रॉब्लम क्यों आती है, अगर इसका हमको सॉल्यूशन मिल जाए तो फिर मज़ा आ जाए, है ना। क्योंकि यही प्रॉब्लम लेके आप बार बार जाते हैं सिलाई मशीन रिपेयरिंग शॉप पे, तो क्या ऐसा कारण होता है कि बार बार आपके मशीन का धागा टूट जाता है। इसको ना हम पहले ओपन कर लेते हैं, मशीन को पूरा पूरा हमको निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये बाहर से बनने वाला सॉल्यूशन नहीं है, है ना। मशीन आपको खोलना पड़ेगा पूरा, तो ये खोल लेते हैं पहले अच्छे से, निकाल के बाहर कर लेते हैं, और उसके बाद मैं आप लोगों को दो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक साथ बताने वाला हूँ। दो प्रॉब्लम क्या, एक तो आपका मशीन जाम चलता है उसके लिए, और दूसरा ये जो धागा कटता है उसके लिए। तो मेन जो दिक्कत आती है वो कहाँ से आती है, यहाँ से, ठीक है। ये जो चीज़ है यहाँ से प्रॉब्लम आती है। तो आपको करना क्या है, इसको खोलना पड़ेगा। हम इसको रख लेते हैं पहले, ये देखिए। अब इसको खोलते हैं पूरा, नट्स पहले खोल लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि इसका सॉल्यूशन क्या है। धागा कटने का भी और जाम है उसका भी, दोनों का एक साथ बताऊंगा। इस तरह से ये नट थोड़ा सा मेहनत लगता है खोलने में, अगर आप इस तरह के बड़े पेचकस का यूज़ करेंगे ना तो आसानी से खुल जाएगा, ठीक है। और छोटे पेचकस से आप ताकत इसमें लगाते रहेंगे नहीं खुलेगा। देखो इससे भी नहीं खुला तो हम इससे और बड़ा पेचकस यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। इसे खोल के देखते हैं, ये देखिए आसानी से खुल जाता है। क्योंकि पेचकस बड़ी बड़ी साइज़ों की क्यों आती है, छोटी साइज़ बड़ी साइज़, बड़ी बड़ी साइज़ों की इसलिए आती है कि जहाँ पर आपको जोर लगाना पड़ता है छोटे पेचकस में, वहीं बड़े पेचकस में आपको ज़्यादा जोर लगाना नहीं पड़ता। ये अब देखो ये खुल गया तो हम इससे भी खोल सकते हैं इसको छोटे से टेस्टर से, है ना। तो ये पूरा हम अलग कर लेते हैं, इसको बाहर करना है नट को, और ये पूरा जाली ही आपको बाहर करना है। ये इस तरह से नट संभाल के रखना, इधर उधर ना जाए, नहीं तो फिर आपको इसी के लिए भटकना पड़ेगा। ये इस तरह से निकाल लेते हैं। अब देखो इसमें भी बहुत सारे डस्ट कचड़े वगैरह सब फंसे। ये कब फंसता है, जब आप सिलाई करते जाते हैं ना तो ये धागा नीचे आते जाता है और साफ़ सफाई नहीं होती मशीन की, तो ये आपको ऐसी कंडीशन देखने को लगातार मिलती रहती है। यहाँ पर भी अगर हम देखें तो यहाँ पर भी बहुत सारे डस्ट हैं, ये देखिए। तो सबसे पहले तो आप अपनी प्रॉब्लम को छोड़ के ये जितने सारे डस्ट हैं उसको पहले साफ़ करो, है ना। पूरा कंप्लीट इसको रिमूव कर देना है, जितने भी कचड़े दिख रहे हैं तो पूरा साफ़ कर लेते हैं अच्छे से। उसके बाद मैं इसका सॉल्यूशन बताऊँगा।
देखिए फ्रेंड्स, आपको धागा टूटने की जो प्रॉब्लम आती है, यहाँ पर देखना, ये एक ब्लेड लगा होता है, ठीक है। ये जो ब्लेड है इसमें दो नट होते हैं, एक इस कॉर्नर पे आपको दिख रहा होगा नट और एक इस कॉर्नर पे, ठीक है। ये देखिए दो नट हैं यहाँ पर, ये दोनों नट आपको खोलने हैं और इसमें जो ब्लेड लगा है उसको आपको चेंज कर देना है। यहाँ पर मैं अभी पूरा पूरा चेंज करने के लिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इसको दोनों नट को आपको खोलना पड़ेगा। ये जो ब्लेड है देख सकते हो, और खोलने के बाद ये ब्लेड आप सीधा सीधा रिप्लेस कर दोगे। क्या करोगे आप, इस तरह से उल्टा नहीं, इसको हम करते हैं पहले सीधा, ये देखो ये सीधा करके आप इसकी फ़ोटो ले लें, ठीक है। और ये ब्लेड आप मार्केट से लेके आ जाएं। देखो ये देखिए, मैं बहुत ही क्लियर आपको दिखा रहा हूँ क्या लिखा हुआ है इसमें, जापान ऐसा कुछ लिखा है। देखो दो नट लगी हुई है, ऊपर में एक अलग से ब्लेड लगी हुई है, इसी ब्लेड बस को आपको लेके आना है, है ना। और ये दोनों नट खोल करके इसको चेंज कर देना है। अब ये एकदम ये दोनों नट खोल के चेंज कर देना, ये कोई बच्चों का खेल नहीं है, मैं आपको साफ साफ बता रहा हूँ। इसमें आपको थोड़ी मेहनत लगेगी। सबसे पहले मेहनत कहाँ लगेगी, ये दोनों नट को खोलने में लगेगी। अगर ये नट स्लिप है या उसका जो मुंडी है नट का वो ख़राब हो चुका है तो खोलने में मेहनत लगेगी, पहली बात। खोलने के बाद आप कोशिश करें कि अगर नट ख़राब है ना तो जब आप इस ब्लेड को लाएँ तो दो नट भी इसका साथ में ले आना, ठीक है। अगर साथ में मिल रहा है तो अच्छी बात है, नहीं मिल रहा है तो आप अलग से लेके आ जाना, सिलाई मशीन के शॉप पे मिल जाएगा। घर बैठे ही आप धागा कटने की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। प्रॉब्लम कहाँ आती है, यही ब्लेड, इसमें धार आ जाता है, पता है धार आ जाता है कौन से एरिया पे, ये इस पोर्शन पे, यहाँ पे धार आ जाता है ना, तो ये धागा काटती है और ऊपर का ही धागा काट देती है, ठीक है। तो ये इसका सॉल्यूशन है धागा कटने का, परमानेंट सॉल्यूशन, ठीक है। मैं लास्ट आपको सॉल्यूशन दे रहा हूँ, मशीन जाम क्यों चलता है। तो ये जो क्या बोलना चाहिए इसको होती है, ठीक है, इसको आप इस तरह से खोलें। इसमें होता क्या है, जैसे ये कचड़े ऊपर आपको दिख रहे हैं ना, इन कचड़ों को तो आपको साफ करना ही है हर हाल में, लेकिन कभी-कभी होता क्या है, ये जाली जहाँ पर रन करती है, जहाँ पर घूमती है, वहाँ पर भी कचड़ा या धागे का टुकड़ा फंसा होता है, जो कि नॉर्मली साफ करने से भी नहीं निकलता। तो आप बारीक सुई से या इस तरह से पेचकस से उसके पूरे कॉर्नर को, इसको आपको साफ करना होगा अच्छे से, ताकि वहाँ पर जो भी धागे का टुकड़ा या कुछ भी डस्ट वगैरह है तो वो वहाँ से निकल जाए। इससे होगा क्या, आपकी मशीन जो जाम चल रही थी वो फ्री हो जाएगी, ठीक है ना। ये देखो इस तरह से पूरा साफ कर लेना अच्छे से। यहीं अंदर में कचड़े फंसे होते हैं, धागा का टुकड़ा वगैरह कट के फंस जाता है और फिर मशीन आपका जाम चलना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये कर लेना और उसके बाद जाली आप वापस से इसमें लगा देना अच्छे से। इस तरह से आपको जाली को वापस से फिट कर देना है और हल्का इसमें ऑयलिंग कर देंगे। आपके पास सिलाई मशीन का ऑयल होना अनिवार्य है। अगर आपके पास सिलाई मशीन है तो सिलाई मशीन का ऑयल, ये इस प्रकार का कुप्पी आजकल रेडीमेड आता है, बीस रुपये पच्चीस रुपये जो भी रेट में मिलता है, तीस रुपये आप ले आओ, ठीक है। ये रखो और इसमें हल्का ऑयलिंग कर दें। अब वापस इस जगह पे ले जाके फिट कर दें, ठीक।
तो इसको हम फिट कैसे करते हैं, देखो एक साइड आपको रखना है किसको, जाली को, और एक साइड रखना है ऊपर इस ब्लेड को। ये देखो लेफ्ट में हमने जाली रखा है, राइट में ब्लेड रखे हैं। अब जरूरी नहीं है कि ऐसा ही रखना है, आप इसके अपोजिट भी कर सकते हैं, ठीक है। ये इस तरह से रखना, तभी ये फिट होगा। अगर दोनों एक ही साइड रखोगे तो कतई फिट नहीं होगा। तो इस प्रकार से रखना और उसके बाद आप इसमें नट डालना, ठीक है। ये होल चेक कर लेना बराबर बैठा है कि नहीं। जब आपका पेचकस या टेस्टर उसमें घुस रहा है, मतलब होल बराबर बैठा हुआ है, आप इसमें नट डाल दें और फिट कर दें, ठीक है। ये इस तरह से। तो वापस से इसको क्या कर देंगे, अच्छे से टाइट कर देंगे पेचकस की मदद से। ये देखो ऐसे अच्छे से टाइट करना, फुल टाइट, ढीला नहीं छोड़ना इसको, नहीं तो फिर बाद में और दिक्कत करेगा। हो गया। उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ मशीन में ऑयलिंग करने के लिए। हम अक्सर क्या करते हैं, सिलाई मशीन में ऊपर ऊपर से ऑयल डाल देते हैं, तो इसमें दिक्कत क्या आती है। अभी हम यहाँ पर ऑयल डालने का एक तरीका देखेंगे। आप इस तरह से सुला के रख लें और इसके जितने भी पार्ट्स हैं उसमें आप ऑयलिंग करें, ठीक है। ये देखो इस प्रकार से यहाँ पे आपको पूरा ऑयलिंग करना है, हर जगह पे ऑयल डालना है, हल्का हल्का डालना, बहुत ज़्यादा नहीं, ठीक है। और ये सही तरीका है ऑयल डालने का, क्योंकि इस तरह से जब आप ऑयल डालते हैं छोटी सिलाई मशीनों में, तो ऑयल जहाँ जाना है आप वहीं पर ऑयल डाल रहे हैं, और ऊपर से ऑयल डालते हैं तो होता क्या है, कभी-कभी जो होल्स हैं उसमें ब्लॉकेज आ जाती है, कचड़े फंसे होते हैं, तो ऑयल पूरा नीचे तक नहीं आ पाता, इसलिए आपका मशीन फ्री नहीं होता, साउंड क्लियर नहीं होता। आप जब इस प्रकार से इसमें तेल डालोगे तो आवाज़ भी बहुत कम हो जाएगी। अभी आप रियल देखना प्रैक्टिकल तौर पे कि कितना मशीन पहले आवाज़ कर रहा था जब हम इसको सुधार रहे थे, और जब इसमें ऑयलिंग कर देंगे, इसका कचरा वगैरह सब निकाल देंगे, अच्छे से क्लियर कर देंगे, उसके बाद इसका आवाज़ कितना शांत होगा उसको आप प्रैक्टिकल तौर पे देखना, ठीक है। अब हम इसको क्या कर लेते हैं, ऐसे ओपन, और इसको सेट कर देते हैं यहाँ पर, जैसे मशीन को फिट करते हैं, ठीक है। को फिट कर देंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर भी एक छोटा सा नट होता है, इसको खोल के इसके अंदर भी थोड़ा सा ऑयलिंग कर देंगे, क्योंकि मशीन आपका सूखा पड़ा है, जाम है, हर जगह ऑयल करने की आवश्यकता पड़ती है। इसको भी खोल के हल्का सा यहाँ पर साइड में हम ऑयल डाल देंगे। इसको पूरा खोलने की आवश्यकता नहीं, खुल जाता है ऐसे साइड से। यहाँ पर देखो, यहाँ पे बहुत सारे कचड़े हैं, सब कचड़े को साफ करके इसमें ऑयल कर दें, ठीक है। देखो बहुत सारे कचड़े होते हैं, तो ये काफ़ी टाइम से अगर आपका सिलाई मशीन पड़ा हुआ है साल दो साल से, तो ये प्रॉब्लम्स आती हैं, ठीक है। इसमें आप बस ऐसे पोंछ पाछ के अच्छे से कचड़े को साफ़ करके ऑयल डाल दें। देखो कितना पूरा डस्ट यहाँ पर लगा हुआ है। इस तरह से ऑयल आपको यहाँ पर डालना है। ये स्प्रिंग पे हल्का फुल्का डाल देंगे बस, बस ज़्यादा इस इससे ज़्यादा डालने की आवश्यकता नहीं है, थोड़ा सा डाल दें, ठीक।
अब उसके बाद ये जो होल्स हैं इसमें भी आप ऑयल डाल दें, है ना, हल्का हल्का इसमें डाल दें। कचड़ा होगा तो नीचे तक जाएगा नहीं, और नहीं होगा तो चला जाएगा, ठीक। सब कुछ आपने कर ही लिया है इतना मेहनत करने के बाद, तो ये सुई भी लास्ट में चेंज कर दें, है ना। सुई भी ख़राब होने से कभी-कभी कपड़ा एक साइड में खींचता है, प्रॉब्लम्स आती हैं, ये चीज़ें मैंने पहले भी बार-बार बता रखी हैं। तो ये सुई आप चेंज कर दें, दूसरी सुई लगा लें अगर ऐसी कोई दिक्कत है तो, और नहीं है तो फिर चलने दें, क्या दिक्कत है ना। अगर सुई में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, और अगर खींच रहा है कपड़ा वगैरह, सुई ख़राब हो चुका है तो चेंज कर दो, ठीक है। इसके बाद आपका मशीन कम्प्लीटली रेडी है चलने को। बाद जब आप सिलाई चला करके देखेंगे तो देखिए मशीन का आवाज़ कम, मशीन एकदम फ्री हो चुका है और बढ़िया सिलाई आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये थोड़ा ऑयल आएगा क्योंकि आपने ऑयलिंग अच्छे से तगड़े तरीके से इसमें कर रखी है। थोड़ी देर ऑयल आएगा तो आप किसी वेस्टेज कपड़े पर थोड़ी देर सिलाई चलाएं और उसके बाद ये ऑयल आना बंद हो जाएगा, ज़्यादा देर तक ये ऑयल नहीं आएंगे, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स, 5 से 6 प्रकार की प्रॉब्लम्स का आज मैंने आप लोगों को सॉल्यूशन दिया है, जिनके लिए आप लोग बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रहे थे और सबसे ज़्यादा धागा कटने की प्रॉब्लम की रिक्वेस्ट मेरे पास आई थी। तो ये मैंने सोचा कि एक बता रहा हूँ तो साथ ही साथ ये 4-5 और बता देते हैं।
तो कैसी लगी आप लोग को ये वीडियो? मुझे उम्मीद है आप लोग को पसंद आया होगा और जो जो मैंने प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन बताया उसको आप एक बार करके देखिए, निश्चित रूप से आपको फायदा होगा और प्रॉब्लम्स आपकी खत्म हो जाएंगी। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके बताना कि आपको इनमें से कौन सी प्रॉब्लम थी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।